हेलो, गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का। उससे पहले आप सभी को पूरे NEWS JHARKHAND परिवार की ओर से रंगों के त्यौहार Holi की ढेर सारी शुभकामनाएं। ये रंगों का पावन पर्व आप पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाएं। तो इधर समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, झारखंड की खबरों से अपडेट होने का। तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड के मुख्य 25 टॉप बड़ी खबरों को। झारखंड में आज होगी बारिश, Holi का मजा होगा किरकिरा। इन जिलों में बारिश का अलर्ट। राज्य के कई हिस्सों में आज 25 मार्च को बारिश की संभावना है। इससे राज्यवासियों को Holi में इस बार खलल पड़ सकती है। झारखंड वासियों को बारिश में ही Holi का मजा लेना पड़ सकता है। राज्य के उत्तरी, दक्षिणी और मध्य हिस्से में बारिश के साथ तेज हवाएं चलने और वज्रपात के आसार हैं, जबकि अधिकांश हिस्सों में बादल छाए रहेंगे। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक आज जिन जिलों में बारिश की संभावना बन रही है उनमें रांची, रामगढ़, खूंटी, सरायकेला खरसावां, पूर्वी व पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, गुमला, देवघर, धनबाद, दुमका, जामताड़ा, गिरिडीह, पाकुड़ और साहिबगंज में बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही 26 से 30 मार्च तक राज्य में आंशिक बादल का असर देखा जाएगा। ऐसे में संभावना है कि इस बार Holi खेलने में लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ेगा और बारिश और बादल का असर भी राज्य में बना रहेगा, जिससे Holi का मजा थोड़ा किरकिरा हो सकता है। वहीं रांची मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार आने वाले दो दिनों के दौरान तापमान में 6 डिग्री तक की वृद्धि होगी। इसके 3 दिनों के बाद तापमान में कोई वृद्धि नहीं होगी। ऐसे में आने वाले दिनों में लोगों को गर्मी का एहसास भी होगा, लेकिन बादल और बारिश से लोगों को राहत मिलेगी। वहीं राजधानी रांची की बात करें तो 25 से 30 मार्च तक बादल छाए रहने की संभावना व्यक्त की गई है। जेएमएम से बीजेपी में आई सीता को दुमका से टिकट, चतरा और धनबाद में भी नए कैंडिडेट को मौका। कालीचरण और ढुलू महतो लड़ेंगे चुनाव। झारखंड की चतरा, धनबाद व दुमका लोकसभा सीट से बीजेपी के प्रत्याशियों की घोषणा कर दी गई है। चतरा से जहां कालीचरण सिंह को टिकट दिया गया है, वहीं धनबाद लोकसभा सीट से बीजेपी ने ढुलू महतो को अपना प्रत्याशी बनाया है। सीता सोरेन को दुमका से उम्मीदवार बनाया गया है। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर बीजेपी ने इससे पहले अन्य प्रत्याशियों की घोषणा कर दी थी। पिछले दिनों जारी बीजेपी की लिस्ट में दुमका से सुनील सोरेन के नाम की घोषणा की गई थी, लेकिन अब इनकी जगह झारखंड मुक्ति मोर्चा छोड़कर बीजेपी में आई सीता सोरेन को उम्मीदवार बनाया गया है। तीनों लोकसभा सीटों पर नए चेहरों को मौका दिया गया है। झारखंड की 14 लोकसभा सीटों में रविवार को 3 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा के साथ कुल 13 सीटों पर बीजेपी प्रत्याशी घोषित किए जा चुके हैं। इनमें अन्नपूर्णा देवी, गीता कोड़ा व सीता सोरेन 3 महिलाएं शामिल हैं। झारखंड की चतरा लोकसभा सीट से कालीचरण सिंह को बीजेपी ने उतारा है। सुनील कुमार सिंह का पत्ता इस बार कट गया। उनके जगह भारतीय जनता पार्टी ने कालीचरण सिंह पर भरोसा जताया है। वहीं धनबाद लोकसभा सीट से सांसद पीएन सिंह, पशुपतिनाथ सिंह का पत्ता काटकर इस बार ढुलू महतो को प्रत्याशी बनाया गया है। इसी तरह दुमका से सीता सोरेन को सुनील सोरेन की जगह उम्मीदवार बनाया गया है। ये हाल ही में झामुमो छोड़कर बीजेपी में शामिल हुई है। इन तीनों सीटों पर बीजेपी ने नए चेहरे को अवसर दिया है।
रांची में हो रहे क्राइम को बाइक दस्ता करेगा कंट्रोल। हर थाना क्षेत्र में पांच बाइक दस्ते का होगा मूवमेंट। गश्ती से लेकर अपराधियों के घर मारेंगे रेड। रांची में बढ़ते क्राइम को कंट्रोल करने के लिए रांची पुलिस ने नया तरीका अपनाया है। यह नया तरीका बाइक दस्ता है, जिसे रविवार को एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने एक्टिव किया है। यह दस्ता पहले चरण में Holi के दौरान एक्टिव होकर शरारती लोगों पर नजर रखेगा। इसके बाद शहर में हो रहे क्राइम को कंट्रोल करने में लग जाएगी। पुलिस कंट्रोल रूम से रविवार को बाइक दस्ते को रवाना किया गया। शहर के विभिन्न इलाकों में इन बाइक दस्ते का मूवमेंट भी होने लगा है। इस दस्ते में कुल 40 बाइक हैं, जिनमें 80 पुलिस पदाधिकारी और जवानों को तैनात किया गया है। शहर के आठ थाना क्षेत्र में इस बाइक दस्ते को नियुक्त किया गया है। प्रत्येक थाना क्षेत्र में पांच पांच बाइक दस्ते को सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने ब्रीफिंग कर रवाना किया है। मौके पर सीसीआरडीएसपी राम शामद, इंस्पेक्टर विमल किंडो सहित अन्य पुलिस पदाधिकारी मौजूद थे। पुलिस की माने तो इनकी मदद से शहर के उन जगहों पर भी होने वाले क्राइम को रोका जा सकता है, जहां पुलिस के चार चक्के वाले वाहन नहीं पहुंच पाते हैं, इसलिए वायरलेस से सभी को लैस किया गया है। कांग्रेस ज्वाइन करने के बाद पहली बार हजारीबाग पहुंचे जेपी पटेल, बोले सोनिया गांधी व टेकलाल महतो के सपनों को करेंगे पूरा। अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी में शामिल होने के बाद जेपी पटेल, जयप्रकाश भाई पटेल पहली बार दिल्ली से हजारीबाग पहुंचे। यहां उनका भव्य स्वागत किया गया। उन्होंने कहा है कि झारखंड के आंदोलनकारी नेता विनोद बिहारी महतो, शिबू सोरेन और टेकलाल महतो का बीजेपी और एनडीए में कोई महत्व नहीं देखा। टेकलाल महतो महागठबंधन के हमेशा प्रबल समर्थक रहे थे। हम इंडिया गठबंधन में शामिल होकर झारखंड को सजाने संवारने का उनका सपना पूरा करने आए हैं। सोनिया गांधी ने झारखंड के विकास के लिए जो सपना देखा है उसे पूरा करेंगे। जेपी पटेल ने कहा कि राजनीतिक परिस्थितिवश पिछले विधानसभा चुनाव में भाजपा में शामिल हुए थे ताकि टेकलाल महतो के सपने को पूरा किया जा सके, लेकिन वो अधूरा रहा। हजारीबाग लोकसभा सीट से इंडिया गठबंधन अगर उम्मीदवार बनाती है तो चुनाव लड़ूंगा और जीतूंगा भी। बीजेपी ने जिसे उम्मीदवार बनाया है उन्हें 2011 के मांडू विधानसभा चुनाव से हराया था, यहां तक कि वे तीसरे स्थान पर रहे थे। चतरा में खुदाई के दौरान मिली भगवान बुद्ध की प्रतिमा, लोगों ने शुरू की पूजा पाठ, बोले यहां भव्य मंदिर बनवाना चाहिए। चतरा जिले के हंटरगंज प्रखंड के सलैया गांव में मनरेगा कूप निर्माण के दौरान आठवीं शताब्दी की एक दुर्लभ प्रतिमा ग्रामीणों को मिली है। प्रतिमा की पहचान भगवान बुद्ध की मनौती स्तूप के रूप में हुई है। स्तूप में चारों ओर ध्यान मुद्रा में जो गौतम बुद्ध की प्रतिमा अंकित है। सलैया गांव में किसान के द्वारा मनरेगा कूप की खुदाई की जा रही थी। गांव के आदित्य यादव नामक किसान को मनरेगा से एक कुआं मिला था, जिसका वह मजदूरों से खुदाई करवा रहा था। 15 से 20 फीट जो है कूप खुदाई के दौरान भगवान बुद्ध की प्राचीन प्रतिमा मिली है, जिसे लेकर ग्रामीणों में हर्ष है। ग्रामीण प्रतिमा की पूजा अर्चना कर रहे हैं। प्रतिमा मिलने की सूचना के बाद आसपास के काफी संख्या में लोग पहुंचे और निर्माणाधीन कूप से प्रतिमा को बाहर निकालकर पूजा अर्चना कर रहे हैं। ग्रामीण अब मौके पर मंदिर निर्माण की मांग कर रहे हैं।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। नशे के सौदागरों पर लातेहार पुलिस का शिकंजा, चौवालीस लाख के मादक पदार्थ बरामद, दो तस्कर गिरफ्तार, भेजा गया जेल। नशे के सौदागरों के ऊपर लातेहार पुलिस लगातार शिकंजा कस रही है। एक बार फिर लातेहार पुलिस ने बालूमाथ थाना क्षेत्र से चौवालीस लाख बाईस हजार रुपए का मादक पदार्थ जब्त किया है। इस मामले में दो तस्कर को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें इंद्रदेव गंझू पिता लादू गंझू व ज्योतिष गंझू दोनों समरसूत चौकीदार टोला बालूमाथ के रहने वाले हैं। गिरफ्तार दोनों तस्कर के घर से छियालीस किलो 500 ग्राम डोडा बरामद किया गया है, जिसका बाजार मूल्य छह लाख संतानवे हजार है। वहीं बत्तीस किलो गांजा व चार किलो 200 ग्राम अफीम बरामद किया गया है, जिसका बाजार मूल्य क्रमशः सोलह लाख पच्चीस हजार व इक्कीस लाख रुपए है। इसकी जानकारी पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने रविवार को प्रेस वार्ता कर दी है। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम में बारह बच्चे समेत तेईस लोग फूड पॉइजनिंग के शिकार, अस्पताल में चल रहा इलाज। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के डुमरिया प्रखंड की केंदुआ पंचायत के केंदुआ गांव के नीमडी टोले में तेईस लोग फूड पॉइजनिंग के शिकार हो गए। इनमें बारह बच्चे शामिल हैं। रविवार को इन्हें एम्बुलेंस से डुमरिया सीएचसी लाया गया, जहां इनका इलाज चल रहा है। डॉक्टर की माने तो फिलहाल सभी स्वस्थ हैं। परिजनों ने बताया कि शुक्रवार को बाहा बोंगा पर्व मनाया गया था। इसमें परंपरा के अनुसार मछली खाने का प्रावधान है। अधिकतर लोगों ने टमाटर के साथ सूखी छोटी मछली खाई थी। आशंका है कि यही फूड पॉइजनिंग का मुख्य कारण होगा। बताया जा रहा है कि शनिवार की शाम को ही कुछ लोगों को उल्टी शुरू हो गई थी। हालत खराब होने के बाद इन्हें अस्पताल लाया गया। सीएचसी के चिकित्सक डॉक्टर विनय तिवारी ने कहा है कि नीमडी के तेईस लोग फूड पॉइजनिंग के शिकार हो गए हैं, इन्हें सीएचसी लाया गया। हमें सूचना मिलने पर तीन एम्बुलेंस भेजकर सभी को सीएचसी लाया गया। इनमें बारह बच्चे शामिल हैं। अभी सभी ठीक हैं, इनका इलाज चल रहा है। इन्हें अभी सीएचसी में ही रखा जाएगा। फूड पॉइजनिंग के शिकार लोगों में बारह बच्चे हैं। इनकी उम्र एक से नौ साल तक है। इधर पूजा के दौरान उन्होंने कुछ खाया था, इससे फूड पॉइजनिंग हुई है। इधर गांव वालों को लग रहा था कि देवता नाराज हो गए हैं, इसलिए वे झाड़ फूंक करा रहे थे। रविवार को जब दो लोग बेहोश हो गए तब इसकी जानकारी उन्हें दी गई। रांची में हादसों को रोकने के लिए पुलिस ने लगाई टेढ़ी मेढ़ी बैरिकेडिंग। Holi पर रांची पुलिस ने सुरक्षा के पूरे इंतजाम किए हैं। Holi पर्व पर किसी तरह का विघ्न न पड़े, इसको लेकर पुलिस प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है। हुड़दंगियों के साथ सड़कों पर तेज स्पीड वाहन चलाने वालों पर भी पुलिस की विशेष नजर रहेगी। त्यौहार में सड़क पर हाई स्पीड बाइक चलाने से कई बार लोग दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं। इससे बचने के लिए यातायात पुलिस ने रांची शहर के विभिन्न क्षेत्रों में टेढ़ी मेढ़ी बैरिकेडिंग लगाने का निर्णय लिया है, जिससे रफ्तार पर रोक लगाने के साथ साथ संभावित हादसे को टाला जा सके। प्रशासन का इस बारे में कहना है कि प्राप्त सूचना के अनुसार सोमवार और मंगलवार को Holi पर्व मनाया जाना है। Holi पर्व के अवसर पर प्रायः ऐसा देखा जाता है कि लोग तेज गति से वाहन चलाते हैं, जिससे दुर्घटना होने की संभावना होती है। पर्व में भी Holi के दिन ओवर स्पीड के कारण दुर्घटना होने के मामले सामने आए हैं। इसी को देखते हुए जो है पुलिस अधीक्षक यातायात के निर्देशानुसार Holi पर्व को देखते हुए ओवर स्पीड और दुर्घटना को नियंत्रण करने के लिए रांची शहर में रविवार रात से ही 27 मार्च की सुबह सात बजे तक टेढ़ी मेढ़ी बैरिकेडिंग लगा रहेगा। ट्रक ने बाइक सवार को रौंदा, महिला सहित दो की मौत, एक घायल। रांची चाईबासा मुख्य मार्ग एनएच पचहत्तर ई पर रविवार दोपहर तेज रफ्तार एक ट्रक ने मोटरसाइकिल व्यक्ति को कुचल दिया, जिससे घटनास्थल पर ही एक महिला सहित दो व्यक्तियों की मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल है। घायल व्यक्ति को चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल लाया गया, प्राथमिक उपचार चल रहा है, जिसकी स्थिति काफी नाजुक बनी हुई है। घटना के बाद ट्रक चालक वहां से फरार हो गया। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार रांची चाईबासा मुख्य मार्ग एनएच पचहत्तर ई चाईबासा मुफस्सिल थाना अंतर्गत बोरदा पुल के समीप खारसामा मोड़ पर रविवार दोपहर लगभग साढ़े तीन बजे तेज रफ्तार एक ट्रक ने बाइक को अपनी चपेट में ले लिया, जिससे घटनास्थल पर ही एक महिला सहित दो व्यक्ति की मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही आसपास के ग्रामीण घटनास्थल पर पहुंचे और गंभीर रूप से घायल व्यक्ति को गंभीर अवस्था में चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल भेज दिया। मृतक चक्रधरपुर थाना अंतर्गत केरा गांव का रहने वाला है। मतदाता सूची में नाम जुड़वाने का अंतिम मौका, करना होगा ये काम। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के लिए फॉर्म छह प्राप्त करने की प्रक्रिया में गति लाने का सख्त निर्देश दिया है। उन्होंने डोर टू डोर सर्वे के दौरान छूटे हुए मतदाताओं का नाम जोड़ने के लिए पंचायत वार्ड स्तर पर जो उपलब्ध मानव संसाधन के बेहतर इस्तेमाल का निर्देश दिया। उन्होंने मतदान केंद्र जागरूकता समूह एवं जो है वॉलंटियर को सक्रिय किए जाने पर भी बल दिया। उक्त निर्देश उन्होंने समीक्षा बैठक के दौरान दी। इस बैठक में अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी संदीप सिंह, अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी नेहा अरोड़ा, रांची के जिला निर्वाचन पदाधिकारी शाह, उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा, ओएसडी गीता चौबे एवं रांची जिले के प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं जो अंचल अधिकारी उपस्थित थे। मतदाता सूची में नाम जुड़वाने को लेकर भारत निर्वाचन आयोग द्वारा अलग अलग लोकसभा क्षेत्र में फॉर्म छह प्राप्त करने के लिए अलग अलग तिथि निर्धारित की गई है। एक अप्रैल को आहर्ता तिथि मानते हुए 18 वर्ष एवं उससे अधिक आयु वर्ग के छूटे हुए अन्य योग्य जो है नागरिक मतदाता सूची में अपना नाम जुड़वाने हेतु फॉर्म छह भरकर जमा कर सकते हैं। चतरा में दो शराब तस्कर गिरफ्तार। बिहार झारखंड पुलिस ने सीआरपीएफ के साथ चलाया ज्वाइंट ऑपरेशन। 200 लीटर अवैध देसी शराब के साथ बाइक बरामद। चतरा में सक्रिय शराब माफियाओं पर पुलिस की सख्त निगरानी जारी है। झारखंड बिहार के सीमावर्ती क्षेत्र में Holi से पूर्व शराब तस्करों के खिलाफ अब झारखंड और बिहार पुलिस की संयुक्त टीम सीआरपीएफ जवानों के साथ विशेष अभियान चलाने में जुटी हुई है। इसी अभियान के तहत संयुक्त टीम में शराब माफियाओं के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की गई है। थाना क्षेत्र के नौकाडी नर्सरी से बिहार भेजी जा रही 200 लीटर अवैध देशी महुआ शराब के साथ दो तस्करों को सुरक्षा बलों ने गिरफ्तार किया है। घटना जिले के झारखंड बिहार बॉर्डर पर स्थित हंटरगंज थाना क्षेत्र की है। एसपी विकास पांडे को मिली गुप्त सूचना के आधार पर यह कार्रवाई हुई है। हंटरगंज थाना क्षेत्र के नौकाडी इलाके से जबड़ा गांव निवासी चनेश यादव और टुनेश यादव नामक अंतर्राज्यीय गिरोह के दोनों तस्करों को गिरफ्तार किया गया है। पश्चिमी सिंहभूम में डाइन बताकर महिला को पेड़ में बांधकर पीटा, हालत गंभीर, पति की मौत के लिए ठहराया जिम्मेदार। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले के मंझारी थाना क्षेत्र में मां, बेटे व बेटी ने एक 50 वर्षीय महिला को डाइन बताकर जमकर पीटा। इससे उसकी हालत गंभीर हो गई है। रविवार सुबह ग्रामीणों की सहायता से महिला को मंझारी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया। इस मामले में पीड़िता ने तीन लोगों के खिलाफ डाइन का आरोप लगाकर जानलेवा हमला करने की शिकायत थाने में की है। मंझारी थाना प्रभारी मनदीप उरांव ने कहा है कि कुछ लोगों ने एक महिला के साथ मारपीट की है। केस दर्ज होते ही आगे की कार्रवाई की जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार शनिवार को आरोपी मंजू कुकनल उर्फ बिरवा, रीना बिरवा, मंजू कुकनल की बेटी व सूरज बिरवा, मंजू कुकनल का बेटा ने महिला को पेड़ में रस्सी से बांधकर जमकर पीटा। शाम होने पर पिटाई करते हुए गांव की सीमा तक ले जाया गया। इतने में भी मन नहीं भरा तो मरा समझकर खेत में ही छोड़ दिया। रविवार की सुबह कुछ ग्रामीण लघु शंका के लिए खेत की तरफ गए तो महिला को जो है खेत में बेहोश पड़ा देखा देखा तो महिला की सांसें चल रही थी। ग्रामीणों की सूझबूझ से महिला को तत्काल मंझारी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया, जहां महिला का इलाज चल रहा है। मंझारी पुलिस ने जो पीड़ित महिला का बयान ले लिया है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है और आगे की कार्रवाई में जुट गई है। रांची में सरहुल पूजा की तैयारी को लेकर बैठक, आयोजन पर मंथन। केंद्रीय सरना पूजा स्थल व सरहुल पूजा उद्गम स्थल सरना टोली में सरहुल शोभा यात्रा को लेकर रविवार को हाथमा में बैठक हुई। अध्यक्षता जगलाल पहान ने की। कहा कि सरहुल पूजा कार्यक्रम 10 अप्रैल बुधवार को होगा। इस दिन उपवास, केकड़ा मछली पकड़ने व रात्रि में सरना स्थलों में जल रखाई की विधि होगी। 11 को पूजा व दोपहर एक बजे से शोभा यात्रा निकाली जाएगी। 12 अप्रैल को जो है फूल कौंसी होगी। निर्णय हुआ है कि सरहुल शोभा यात्रा में डीजे का प्रयोग नहीं किया जाएगा। सभी पारंपरिक वेशभूषा व पारंपरिक वाद्य यंत्र में नृत्य संगीत करते हुए सिरमटोली चौक तक पहुंचेंगे। बैठक में अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद, केंद्रीय जो है धुमकुड़िया आदिवासी छात्र संघ सहित धर्मगुरु बंधन तिग्गा, अजीत उरांव, अभय जो है भुटकुवर, संजय तिर्की, नकुल तिर्की, सूरज टोप्पो सहित अन्य उपस्थित थे।
रांची में होलिका दहन की धूम, रंगों के त्यौहार Holi को लेकर ऐसी है तैयारी। झारखंड की राजधानी रांची में रविवार को होलिका दहन धूमधाम से मनाया गया। इसके लिए सुबह से ही तैयारी शुरू कर दी गई थी। कई जगहों पर लकड़ी के ढेर रखे गए थे। दिन में होलिका दहन वाले स्थान की साफ सफाई कर वहां लकड़ी के ढेर को सजाया गया और रात में पूजा अर्चना कर इसे प्रज्वलित किया गया। इसके बाद लोगों ने भगवान से नया साल अच्छे से बीते इसके लिए कामना कर होलिका में पुआ, पकवान और चना का चंगरी, गेहूं की बाली सहित अन्य कुछ अर्पित कर या फसल अच्छे से घर आए इसकी कामना की। इससे पूर्व रविवार को दिन में नौ बज के चौबीस मिनट के बाद से पूर्णिमा लग गया, जो आज 25 मार्च को दिन के ग्यारह बज के इकतीस मिनट तक रहेगा। इस दिन उदयाकाल में पूर्णिमा मिलने के कारण पूरे दिन भर पूर्णिमा का मान्य रहेगा। रंगों का त्यौहार Holi मंगलवार को मनाई जाएगी। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। लोकसभा चुनाव, कैबिनेट सचिवालय व निगरानी विभाग की बनी स्क्रीनिंग कमेटी, मुख्य सचिव चेयरमैन। लोकसभा चुनाव को लेकर जारी आदर्श चुनाव आचार संहिता के बाद कई तरह की विभागीय फाइल निर्वाचन कार्यालय में आ रहे हैं। कई विभाग सीधे निर्वाचन कार्यालय को संचिका भेज दे रहे हैं। इस पर निर्वाचन कार्यालय से आपत्ति हो रही है। इसके मद्देनजर झारखंड सरकार की कैबिनेट सचिवालय व निगरानी विभाग ने एक स्क्रीनिंग कमेटी बनाई है। कमेटी के माध्यम से ही विभाग संचिका भेज सकेंगे। इसमें तय होगा कि कौन सी संचिका चुनावी प्रक्रिया के दौरान भी महत्वपूर्ण है। इसके लिए अनुमति की जरूरत है। इस स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष मुख्य सचिव होंगे। कमेटी में जिस विभाग का प्रस्ताव होगा उसके सचिव, अपर मुख्य सचिव या जो है प्रधान सचिव होंगे। इसके अतिरिक्त मंत्रिमंडल सचिवालय व निगरानी विभाग के प्रधान सचिव भी सदस्य होंगे। विभागों से आए प्रस्ताव पर गंभीरता से विचार करने के बाद कमेटी ही चुनाव आयोग को संचिका भेजेगी। इसमें आदर्श चुनाव आचार संहिता की गाइडलाइन का पूरा ख्याल रखा जाएगा। विकास से बूटी मोड़, कांटाटोली, नामकुम सड़क का काम धीमा, समय सीमा भी हुआ पार। राजधानी के सबसे महत्वपूर्ण सड़क व बाईपास की तरह काम करने वाले नेवरी विकास से बूटी मोड़, कोकर, कांटाटोली, नामकुम आरओबी तक बन रहे फोर लेन सड़क का काम धीमा है। पंद्रह दशमलव दो एक किलोमीटर लंबी इस सड़क के फोर लेनिंग के लिए 2022 में ही संवेदक जो है S R E and association Bhagalpur की कंपनी के साथ एक इकरारनामा किया था, लेकिन काम धीमी गति से चल रही है। स्थिति यह है कि इस सड़क चौड़ीकरण मजबूतीकरण का काम तय समय से दो माह विलंब चल रहा है। पथ निर्माण विभाग ने जनवरी 2024 तक ही इसे पूरा करने का लक्ष्य दिया था, लेकिन मार्च समाप्ति पर है और काम सिर्फ 50% ही हो पाया है। अभी सड़क कई जगह उखड़ी है, चौड़ीकरण नहीं हो सका है। इस रोड में एक ब्रिज का भी निर्माण जो है कार्य कराना है। ऐसे में एक सौ उनतीस दशमलव एक छह करोड़ की लागत से बन रही इस सड़क को पूरा होने में यह साल पूरा लग जाएगा। हालांकि पथ निर्माण विभाग ने इंजीनियरों व संवेदकों को काम में तेजी लाने का निर्देश दिया है, लेकिन अभी कई कार्य बाकी हैं।
गिरिडीह में पुलिस का छापा, अवैध जावा महुआ शराब के खिलाफ चला अभियान, 600 लीटर शराब किया गया नष्ट। गिरिडीह के खोरी महुआ अनुमंडल क्षेत्र में अवैध शराब भट्टी संचालन के खिलाफ सघन छापेमारी अभियान चलाया गया। यहाँ धनवार थाना प्रभारी नंदू कुमार पाल, धोड़थंभा ओपी प्रभारी विभूति देव तथा पर्सन ओपी प्रभारी मनोज कुमार के नेतृत्व में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने काफी मात्रा में जावा महुआ शराब को नष्ट किया है। साथ ही अवैध महुआ शराब भी बरामद की गई है। बता दें कि धनवार पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि धनवार थाना घोड़थंभा ओपी जो है पर्सन ओपी इलाके में अवैध महुआ शराब का कारोबार किया जा रहा है। सूचना मिलते ही एक टीम का गठन कर धनवार थाना क्षेत्र के शिव मंदिर रोड स्थित अनुज साव के घर में छापेमारी की गई, जहां भारी मात्रा में गुफा से दर्जनों जार में लगभग 50 लीटर के गैलन में भरा कच्चा स्पिरिट व महुआ शराब जब्त किया गया। जबकि गोड़थंभा ओपी क्षेत्र के चंद्रनगर के अपना ढाबा में छापेमारी की गई, जहां पुलिस को कुछ नहीं मिला। इसके बाद पर्सन ओपी क्षेत्र के कोडाडी स्थित एक और घर में छापेमारी की गई, जहां भारी मात्रा में जावा महुआ मिला। शराब को बनाने वाले भट्टी को पुलिस ने ध्वस्त कर दिया। साथ ही लगभग 600 लीटर महुआ जावा शराब को नष्ट कर दिया। हालांकि पुलिस के आने की भनक लगते ही शराब धंधेबाज वहां से फरार हो गए। जिला निर्वाची पदाधिकारी ने की बैठक, वोटर अवेयरनेस और पोलिंग पार्टी की सुविधा को लेकर निर्देश। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर की जा रही तैयारियों की जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त रांची राहुल कुमार सिन्हा लगातार समीक्षा कर रहे हैं। इसी क्रम में रविवार को समाहरणालय में बैठक आयोजित की गई। बैठक में जिला उप निर्वाचन पदाधिकारी विवेक कुमार सुमन एवं जो है सहायक निदेशक सामाजिक सुरक्षा भी उपस्थित थे। जिला निर्वाचन पदाधिकारी डीईओ ने सभी बीडीओ सीओ से चुनाव को लेकर की जा रही तैयारियों की समीक्षा करते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बैठक में डीईओ ने कहा है कि पोलिंग पार्टी डिस्पैच वाले दिन डिस्पैच सेंटर मोरहाबादी से अपनी बूथों की ओर प्रस्थान करेंगे, जो अपने जो है कंसर्न फोर्स के साथ अपने बूथों पर पहुंचेंगे और रात्रि विश्राम के बाद पोलिंग डे पर मतदान कराएंगे। प्रत्येक बूथों पर पोलिंग जो है पार्टियों के ठहरने के लिए कमरे, शौचालय, पानी, बिजली, जनरेटर, टेंट, गद्दा, तोशाक, तकिया आदि की सुविधा होनी चाहिए। उन्होंने जिला के सभी बीडीओ सीओ को निर्देश दिया है कि सभी अपने अपने क्षेत्र में बूथों पर मूलभूत सुविधाओं को पूरा करते हुए स्पष्ट जो है प्रतिवेदन उपलब्ध कराएं। साथ ही जो है मतदाताओं के बीच जागरूकता अभियान चलाने के निर्देश भी दिए। पीएम मोदी, अमित शाह, सीएम योगी समेत कई दिग्गज पहुंचेंगे झारखंड। टारगेट 14 को लेकर बीजेपी ने बनाया स्पेशल प्लान। भारतीय जनता पार्टी ने Holi की छुट्टियां खत्म होने के बाद लोकसभा चुनाव प्रचार को तेज करने की रणनीति बनाई है। राज्य की 14 में से 11 सीटों पर पार्टी ने प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। इससे प्रचार अभियान चलाने में पार्टी को जो रणनीतिक तौर पर एक बढ़त हासिल है। अब केंद्रीय नेताओं की सभा और प्रदेश के नेताओं के दौरे से लोकसभा चुनाव प्रचार अभियान को गति दी जाएगी। हालांकि झारखंड में चुनाव चौथे चरण से प्रारंभ होने हैं, लेकिन इससे पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह जैसे बड़े नेताओं की बड़ी सभाएं हो सकती है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा जो है शर्मा के भी झारखंड में प्रचार करने की योजना है। लोकसभा चुनाव के लिए राज्य में बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा, अन्नपूर्णा देवी हाल ही में शामिल हुई सीता सोरेन स्टार प्रचारक होंगी। हालांकि इसके लिए अभी आधिकारिक सूचना जारी होनी बाकी है, लेकिन इन नेताओं का क्षेत्र में दौरा और कार्यक्रम होगा। दामोदर किनारे शराब भट्टी ध्वस्त, 2000 किलो जावा महुआ व 105 लीटर शराब नष्ट। बोकारो जिला उत्पाद विभाग की टीम ने दामोदर नदी किनारे हरला थाना क्षेत्र के जो है वास्तेजी गांव में रविवार को छापेमारी कर अवैध शराब की भट्टी ध्वस्त कर दी। टीम ने भट्टी से 2000 किलो जावा महुआ, 105 लीटर महुआ शराब व निर्माण में इस्तेमाल होने वाली अन्य सामग्री बरामद कर नष्ट कर दिया। भट्टी संचालक छोटू बर्नवाल के खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है। छापेमारी दल में उत्पाद अधीक्षक संजीत देव, अवर निरीक्षक सदर कृष्णा प्रजापति, अवर निरीक्षक चंद्रपुरा दीपिका कुमारी सहित अन्य लोग शामिल थे। सर्वदा ज्वेलर्स के 2 करोड़ गबन के आरोप में दो लोग भेजे गए जेल। राजधानी रांची के सर्वदा ज्वेलर्स से करीब 2 करोड़ रुपए की ज्वेलर्स गबन करने के आरोप में पुलिस ने दो लोगों को जेल भेज दिया है। ज्वेलर्स शॉप के मालिक ने इस मामले को लेकर लोअर बाजार थाना में एफआईआर दर्ज कराया है। प्रतिष्ठान के मालिक ने जब स्टॉक ऑडिट कराया तो इस मामले का खुलासा हुआ है। पुलिस इस मामले की जांच करते हुए प्रतिष्ठान के कर्मचारियों से पूछताछ कर रही है और मिली जानकारी के अनुसार गबन के पैसे को स्टॉक मार्केट में लगा दिया गया है। देवघर में बाबा भोलेनाथ पर गुलाल चढ़ाने के साथ Holi शुरू, शोभा यात्रा के साथ निकाली डोली। देवघर बाबा भोलेनाथ पर गुलाल अर्पित करने के साथ ही देवनगरी में रविवार को Holi प्रारंभ हो गई। परंपरा के अनुसार शाम चार बजे तक बाबा मंदिर को खाली कर साफ करने के बाद मंदिर का पट बंद किया गया। उसके बाद साढ़े चार बजे मंदिर का पट फिर से खोला गया। पट खुलने के बाद पुजारी अजय झा गर्भगृह में प्रवेश किए। उन्होंने बाबा पर अर्पित फूल बेलपत्र को हटाकर मलमल के कपड़े से साफ किया। इसके बाद मलमल के कपड़े से जो गुलाल भरकर उसी कपड़े से पहले मां गौरी के विग्रह पर तथा उसके बाद बाबा के शिवलिंग पर गुलाल अर्पित कर बाबा नगरी की Holi प्रारंभ की। उसके बाद मंदिर में जो है नगरवासियों की भी भीड़ उमड़ पड़ी। लोग एक एक कर गर्भगृह में प्रवेश कर बाबा पर गुलाल अर्पित कर Holi शुरू करते दिखे। बोरा में शराब ले जा रहे दो आरोपी को धुरकी में एफएसटी की टीम ने किया गिरफ्तार। गढ़वा के धुरकी इलाके में बोरा में भरकर शराब ले जा रहे दो आरोपी को एफएसटी की टीम ने गिरफ्तार किया है। आरोपी में नगर उंटारी का अभिषेक कुमार और मंझियाओं का धनंजय सिंह शामिल हैं। पुलिस के अनुसार रविवार सुबह धुरकी थाना प्रभारी को सूचना मिली थी कि दो लोग अवैध विदेशी शराब को बोरा में भरकर टाटी देरी गांव के रास्ते कहीं ले जा रहे हैं। सूचना पर एफएसटी टीम के साथ समन्वय कर छापेमारी किया गया, जिसमें मैकडॉवल्स के हाफ छह बोतल, इंपीरियल ब्लू के हाफ बारह बोतल और गॉड फादर बियर चौबीस बोतल को जब्त किया गया है। वहीं आरोपी अभिषेक कुमार और धनंजय सिंह को पकड़कर थाना लाया गया। इस संबंध में सगमा बीडीओ शाह एफएसटी टीम ने उत्पाद अधीक्षक को जानकारी दी है।
Holi को लेकर जिलों में पुलिस ने निकाला फ्लैग मार्च। आपसी भाईचारे के त्यौहार Holi में असामाजिक तत्व खलल पैदा न करे, इसके लिए गिरिडीह पुलिस सक्रिय है। एसपी दीपक कुमार शर्मा के निर्देश पर सदर एसडीपीओ विनोद रवानी, डीएसपी अंकित राय, एसडीपीओ सुमित प्रसाद, धनंजय राम और नीरज सिंह हर थानेदारों के साथ इलाके में जो है देर रात तक गश्ती करते रहे। फ्लैग मार्च निकाला गया। दोनों समुदाय के लोगों से संवाद कायम कर भाईचारे के साथ इस पर्व को लेकर सहयोग की अपील की गई। शहर में डीएसपी अंकित राय और नगर थाना प्रभारी शैलेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में अर्धसैनिक बलों ने फ्लैग मार्च में शामिल हुए। पूरे जिले में 300 के करीब दंडाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की गई है, तो 6000 से अधिक जिला पुलिस बल और अर्धसैनिक बलों की तैनाती पूरे जिले में की गई है। नक्सलियों के खिलाफ पुलिस की बड़ी सफलता, लेबी के दस लाख पचास हजार कैश सहित विस्फोटक व अन्य सामान बरामद। पश्चिमी सिंहभूम जिले के नक्सल प्रभावित टोंटो थाना क्षेत्र में नक्सलियों के विरुद्ध पुलिस के चल रहे अभियान में लगातार सफलता मिल रही है। पुलिस द्वारा पूर्व में पकड़े गए दो नक्सली भाइयों के निशानदेही पर भारी मात्रा में 10 लाख नकद, विस्फोटक व अन्य सामान बरामद किया है। रविवार को पश्चिमी सिंहभूम जिला के एसपी आशुतोष शेखर ने एक प्रेस वार्ता कर कहा है कि नक्सली अभियान के तहत गुप्त सूचना के आधार पर पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोंटो थाना क्षेत्र के सरजम बुरु गांव निवासी ममता देवगम के पुत्र राजेश देवगम एवं उसके भाई जयपाल देवगम को 22 मार्च को पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया था। पुलिस द्वारा लगातार उससे पूछताछ करने पर पता चला है कि भाकपा माओवादी नक्सली टोंटो थाना क्षेत्र के वनग्राम जिमकी इकिर और राजा बासा के आसपास जंगली पहाड़ी क्षेत्र में भाकपा माओवादी नक्सली के शिष्य नेताओं ने लेबी का पैसा छुपाकर रखा है। पुलिस के लिए सूचना महत्वपूर्ण था, इसलिए तत्काल एक टीम का गठन कर छापेमारी अभियान चलाया गया, जहां से दस लाख पचास हजार नगद व विस्फोटक सामग्री सहित अन्य सामान बरामद किया गया है। एसपी ने कहा है कि नक्सली अभियान आगे भी जारी रहेगा।
तो ये थी आज की झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह से झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो अभी के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट खबरों के साथ। धन्यवाद।